Hello hi and welcome back to yet another video. और आज की इस वीडियो में आप सभी का स्वागत है। और आज हम बात करेंगे class 12th वाले बच्चों के लिए जो कि अभी ट्वेल्थ में हैं या फिर जो ट्वेल्थ में आने वाले हैं, उनके लिए एक बहुत ही बड़ा चेंज आया है। आगे ग्रेजुएशन के लिए आप जिस भी कॉलेज में एडमिशन लोगे उसके एजुकेशन, उसके एडमिशन क्राइटेरिया में चेंजेस आए हैं। So if you are targeting for the central universities और प्राइवेट यूनिवर्सिटीज़, तो एक एग्ज़ाम UGC ने निकाला है जिसका नाम है common university entrance test, CUET, या फिर इसको बोल दिया जाता है CUCET, CUCET या फिर CUET आप इसको देखोगे, इसका मतलब होता है कॉमन यूनिवर्सिटी एंट्रेंस टेस्ट। तो ये UGC ने एक इसलिए बोला कि आप अभी तक क्या था कि बहुत सारी यूनिवर्सिटीज़ जो कि सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ हैं या प्राइवेट यूनिवर्सिटीज़ हैं, उनके एक अलग क्राइटेरिया होते थे। फॉर एग्जांपल अगर मैं तुम्हें बात करूँ तो डी यू, डी यू का जो क्राइटेरिया था वो तुम्हारा था 99.9% अगर तुम्हारे ट्वेल्थ में मार्क्स आते हैं then only you are eligible to apply in the D U, यानी दिल्ली यूनिवर्सिटी में आप 99.9% कट ऑफ जाता था हमेशा ट्वेल्थ का, ज़्यादातर 99 के ऊपर ही। बट अब क्या किया है, अब इसने एक एंट्रेंस टेस्ट निकाल दिया, कॉमन यूनिट एंट्रेंस टेस्ट, जिसमें क्या है आपको इसको ट्वेल्थ के बाद आपको ये एंट्रेंस टेस्ट देना है, हर एक को देना है जिनको भी एग्ज़ाम, जिनको भी आगे ग्रेजुएशन करनी है, और इसके बेस पे आपके कट ऑफ जाएगा या यूनिवर्सिटीज़ अपने हिसाब से क्राइटेरिया रख सकते हैं। तो अभी है क्या, इसके बारे में एक बार देख लेते हैं। ये basically common university entrance test ये 45 सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ को टारगेट करता है, जिसमें कि तुम्हारी सारी यूनिवर्सिटी आ जाती हैं, दिल्ली यूनिवर्सिटी, JNU, AMU और जितनी भी तुम लेके चलते हो, अलीगढ़ यूनिवर्सिटी, बनारस यूनिवर्सिटी, सारी इसके अंदर आती हैं। लिस्ट है 45 सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ की, वो तुम्हें ऑनलाइन मिल जाएगी कहीं से भी। प्लस कॉमन जो UGC ने बोला कि जो प्राइवेट यूनिवर्सिटीज़ हैं, यानी कि जो प्राइवेट यूनिवर्सिटीज़ हैं वो भी अपना इसमें क्राइटेरिया लगा सकती हैं, वो भी चाहें तो CUCET की मदद से आ, अपना एंट्रेंस रख सकती हैं या फिर अपने बच्चों को रख सकती हैं बिना किसी अदर एग्जाम के। अभी पेपर होगा कैसा, क्या इसमें होने वाला है, कैसे कैसे सब्जेक्ट्स आएंगे, कितने पेपर होंगे, दो पेपर होंगे, एक पेपर होगा, वो एक बार बात कर लेते हैं। तो UGC ने अभी तक सिर्फ इतना बोला है कि डबल शिफ्ट में पेपर होगा। अब डबल शिफ्ट का मतलब है कि सिर्फ दो पेपर होंगे, एक होगा पेपर वन, एक होगा पेपर टू। तो ये दो पेपर हमारे पास आने वाले हैं। अब पूरी जानकारी अभी तक नहीं आई है, वो उन्होंने बोला है कि मोस्ट प्रोबेबली अप्रैल के फर्स्ट या सेकंड वीक में सारी डिटेल इन्फॉर्मेशन दे देंगे, जब वो आएगी तब एक बार फिर से वीडियो बना लिया जाएगा। तो डबल शिफ्ट में पेपर होगा, पेपर वन और पेपर टू। मोस्ट प्रोबेबली ये जुलाई के या फिर जून के मंथ में होने वाला है, तो हम मान के चलते हैं जून तक तो एग्जाम्स जाएंगे ट्वेल्थ के, तो इस बार तो जाएगा जुलाई 2022 में। पेपर कैसा होगा वो एक बार देखते हैं। पेपर का पैटर्न कुछ इस प्रकार का है, आपको एक लैंग्वेज कोई आपको सिलेक्ट करनी है। विच लैंग्वेज, तेरह लैंग्वेजेस होंगी, उन तेरह लैंग्वेजेस में से कोई एक लैंग्वेज। अब तेरह लैंग्वेज कौन सी है, जितनी तेरह रीजनल लैंग्वेजेस हैं, लाइक आप बोल सकते हो कि हिंदी, हिंदी, गुजराती, तमिल, तेलुगु, मराठी, उड़िया, पंजाबी, इंग्लिश सारी हैं, मतलब हिंदी और इंग्लिश भी इसमें इंक्लूडेड है। तो इफ़ यू आर हिंदी या इंग्लिश में से कुछ एक भी आप चूज़ कर सकते हो, या फिर अपनी रीजनल लैंग्वेज पंजाबी, उड़िया, हरियाणवी, तमिल, तेलुगु जो भी आपको चाहिए वो इसमें इंक्लूड कर सकते हो। तो एक पेपर इसका होगा। दूसरा जो आएगा, दूसरा पार्ट होगा, उसमें six out of twenty seven subjects, मतलब ट्वेंटी सेवन जो तुम्हारे ट्वेल्थ के सब्जेक्ट्स हैं उसमें से तुम्हें छः सब्जेक्ट कोई चूज़ करने हैं, उसके बेस पे तुम्हारा डोमेन स्पेसिफिक टेस्ट होगा। छः सब्जेक्ट्स तुम कौन कौन से चूज़ कर सकते हो? हमारे पास तीन टाइप के बच्चे होते हैं, साइंस, आर्ट्स और कॉमर्स। तो इसमें इन्होंने एक छूट दे दी कि अगर तुम साइंस के हो तो you can choose arts subjects also, you can choose commerce subjects also, but इसका उल्टा नहीं हो सकता। अब तुम आर्ट्स से कॉमर्स साइंस पे नहीं जा सकते हो तो नहीं ही जाओगे ना, मैथ थोड़ा लोगे। और आर्ट्स वाले चाहें तो कॉमर्स ले सकते हैं, कॉमर्स वाले चाहें वो आर्ट्स ले सकते हैं। तो मतलब आप स्ट्रीम चेंज जो कि मैंने यहाँ पे लिख रखा है वो एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है। मतलब ट्वेल्थ के बाद if you want to change the stream, जैसे आपने ट्वेल्थ में साइंस लिया, अब आगे आर्ट्स करना चाहते हो तो अब आप ये चीज़ कर सकते हो, यानी ये चीज़ इंपॉर्टेंट, ये चीज़ मतलब अब खुल गई पूरी तरीके से, ठीक है। तो ये हो गया। तो यानी छः सब्जेक्ट्स तुम्हें चूज़ करना है, उनके बेस पे तुम्हारा एग्जाम होगा। तीसरा जो पार्ट आएगा वो आएगा जनरल टेस्ट। जनरल टेस्ट में दो पार्ट में डिवाइड किया गया, एक एप्टीट्यूड और लैंग्वेज टेस्ट। एप्टीट्यूड में कॉमन एप्टीट्यूड जैसे कि सिंपल से लॉजिक रीजनिंग वगैरह क्वेश्चन आते हैं वो, प्लस तुम्हारे एक लैंग्वेज टेस्ट आएगा। लैंग्वेज टेस्ट में क्या होगा, इसमें उन्नीस लैंग्वेजेस तुम्हें चूज़ करनी है, चूज़ में से कोई एक चूज़ करनी है। ये उन्नीस लैंग्वेजेस इन थर्टीन लैंग्वेजेस में से नहीं होंगी, कि अलग होंगी। और इसमें आप कोई भी उन्नीस लैंग्वेजेस जो कि इंटरनेशनल लैंग्वेजेस हैं लाइक जापानीज़, स्पेनिश वगैरह, वो आप चूज़ कर सकते हो। ये इसलिए रखा गया ताकि इन केस अगर आप कभी फॉरेन यूनिवर्सिटीज़ में एडमिशन लेना चाहते हो तो you can give this, और इसके बेस पे तुम्हारा फॉरेन पे भी जा सकता है, ठीक। तो बेसिकली तीन पार्ट होंगे, पहला एक लैंग्वेज का, दूसरा तुम्हारा डोमेन स्पेसिफिक टेस्ट और तीसरा जनरल टेस्ट। अब इसमें कौन सा फर्स्ट पेपर वन में आएगा, कौन सा पेपर टू में आएगा, वो जानकारी अभी पूरी तरीके से खुल के नहीं आई। तो मेरा जितना मानना है वो फर्स्ट लैंग्वेज और दो रीजनल, दो तुम्हारे डोमेन सब्जेक्ट पेपर वन में आएंगे, फिर चार डोमेन सब्जेक्ट और जनरल टेस्ट तुम्हारा ये दूसरे में आना चाहिए मेरे हिसाब से, मोस्ट प्रोबेबली ऐसा होगा, ठीक। अब इसका सिलेबस क्या है? सिलेबस तुम्हारा ट्वेल्थ का सिलेबस है, ट्वेल्थ में एनसीईआरटी का सिलेबस आएगा। तो अब इसमें cbse वालों को थोड़ा सा बेनिफिट मिलेगा, बट बोला गया है कि स्टेट बोर्ड वाले भी इसमें आएंगे। स्टेट बोर्ड के भी जो एग्जाम्स, इसके स्टेट बोर्ड की जो किताबें हैं, एक तमिलनाडु बोर्ड हो गया, हरियाणा बोर्ड हो गया, तो उनके बेस पे भी इसमें पेपर बनेगा, मतलब सबके बेस पे आपको क्वेश्चन देखे जाएंगे। ट्वेल्थ के परसेंटेज का कोई रोल नहीं रह गया। आप जैसे कि एग्जाम्पल के तौर पे अब डीयू ने जो क्राइटेरिया निकाला है, तो डीयू का क्राइटेरिया अब हो गया है कि 40% आपको ट्वेल्थ में चाहिए, ओनली 40%, मतलब आधे से भी कम कर दिया। कहाँ 99.9% था, कहाँ 40% कर गया। चालीस परसेंट आपको चाहिए सिर्फ ट्वेल्थ में, और आपको CUCET देना है, इसमें ये कुछ एक निकाल देंगे, ठीक है। तो ये अब हो गया डीयू का। इसी तरीके से सारे भी अपने अपने धीरे धीरे लेके आएंगे। जो टेस्ट होगा ये तुम्हारा एमसीक्यू बेस्ड टेस्ट होगा, लाइक जेई जैसे होता है, जेई या नीट जैसे होता है, और ये तुम्हारा कंप्यूटर बेस्ड होगा।
ठीक, कंप्यूटर बेस्ड मतलब आप कंप्यूटर के सामने बैठे होगे, आपको वहाँ पे क्लिक करना है, स्क्रीन पे क्वेश्चन दिख जाएगा, एमसीक्यू दिख जाएंगे, I guess थोड़ा बहुत दे रखा होगा, वो उस तरीके से क्वेश्चन होगा। और सिर्फ ट्वेल्थ का, मतलब इसके लिए कोई भी एक्स्ट्रा कोचिंग करने की ज़रूरत नहीं, ये नहीं कि कोटा जाके पढ़ना है या कहीं भी पढ़ना है, वो कुछ नहीं होगा तुम्हारे लिए। सिंपल सा तुम्हें ट्वेल्थ पढ़ो, ट्वेल्थ का बेसिक जैसे एग्जाम दोगे उसी के बेस पे सिंपल एनसीईआरटी बेस तुम्हारे सारे क्वेश्चन होंगे, ये नहीं हाई लेवल जेई क्वेश्चन नहीं, सिर्फ ट्वेल्थ लेवल के क्वेश्चन और दैट्स इट। ठीक है, तो एक मेरे हिसाब से बहुत ही अच्छा ये रोल है, क्योंकि एजुकेशन क्राइटेरिया बहुत जल्दी चेंज हो रहा है। तो अब तुम्हारे पास एक प्लस पॉइंट जो है कि साइंस वाले अब आर्ट्स में भी जा सकते हैं और आर्ट्स वाले कॉमर्स में भी जा सकते हैं। तो ट्वेल्थ में तुम कुछ भी चूज़ करो, तुम्हें आगे जो करियर बनाना है वो तुम देख सकते हो, बट हाँ आर्ट्स से साइंस नहीं जा सकते, ये ध्यान रखना। तो अगर साइंस ले रहे हो तो साइंस से आर्ट्स जा सकते हो, आर्ट्स से साइंस नहीं जा सकते हो, जाओगे भी नहीं तुम। ठीक है, तो बस इतना सही था। अब इसके बारे में ज़्यादा जानकारी जो आएगी मोस्ट प्रोबेबली लेकर चल रहा हूँ कि जुलाई में पेपर होगा, अप्रैल के में इसके वो क्या बोलते हैं रजिस्ट्रेशन शुरू हो जाएंगे, रजिस्ट्रेशन तो करना ही पड़ेगा। ठीक, तो that's it from this video. मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखो, बाय बाय, नमस्कार, जय हिंद।